अब मैं आपको जारखन के एक आदिवासी गाउं के बारे में बताना चाहता हूँ, इस गाउं ने अपने बच्चों को मात्रु भासा में शिक्षा देने के लिए एक अनूठी पहल की है, मंगलो गाउं में बच्चों को कुडुक भाषा में शिक्षा दी जा रही है, इस स्कूल का नाम है कार्तिक उराउं आदिवासी कुडुक स्कूल, इस स्कूल में तिन सो आदिवासी बच्चे पढ़ते हैं, कुडुक भाषा उराउं आदिवासी समुदाई की मात्रु भाषा है, कुडुक भाषा की अपनी लिपी भी है, जिसे तोलंग सी की नाम से जाना जाता है ये भाषा धीरे धीरे विलुप्त होती जा रही थी जिसे बचाने के लिए इस समुदाय ने अपनी भाषा में बच्चों को सिक्षा देने का फैस्टला किया है इस स्कूल को शुरू करने वाले अर्विन उराओं कहते हैं कि आधिवासी बच्चों को अंग्रेजी भाषा में दिक्कत आती थी इसलिए उन्होंने गाउं के बच्चों को अपनी मात्रू भाषा में पढ़ाना शुरू कर दिया उनके इस प्रयास से बहतर प्रणाम मिलने लगे तो गाउं वाले भी उनके साथ जुर गए अपनी भाषा में पढ़ाई की वज़ा से बच्चों के सिखने की गति भी तेज हो गई है हमारे देश में कई बच्चे भाषा की मुश्किलों की वज़त से पढ़ाई बिच में ही छोड़ देते थे ऐसी परेशानियों को दूर करने में नई राष्टिय शिक्षा नीती से भी मदद मिल रही है हमारा प्रयास है कि भाषा किसी भी बच्चे की शिक्षा और प्रगति में बाधा नहीं बननी चाहिए